हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राकेश, आप देख रहे हैं Nurses Hub यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज अपन बात कर रहे हैं staff nurse vacancy जो कि ICSIL के द्वारा गवर्नमेंट Rajiv Gandhi hospital Delhi के अंदर ये वैकेंसी निकाली गई है। इस वैकेंसी के बारे में पूरी डिटेल से बात करेंगे, तो वीडियो को शुरू तक देखते रहना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। और अभी अपन है official website के ऊपर, और official website के ऊपर आने के बाद अपने को कैरियर ऑप्शन पे जाना है, और कैरियर ऑप्शन के आने के बाद में अपने को जो ये फर्स्ट ऑप्शन आएगा उसके ऊपर अपने को क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा website advertisement nursing officer staff nurse technician Rajiv Gandhi government hospital, इसके ऊपर अपने को क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद नेक्स्ट इंटरफेस आएगा, और इस इंटरफेस में आने के बाद में यहाँ पर अपने को क्लिक करना है और क्लिक करके यहाँ से अपने को डाउनलोड कर लेना है। तो ये जो ICSIL है ये एक एजेंसी है जो कि स्टाफ है वो प्रोवाइड करवाती है। अभी कुछ दिन पहले जब नर्सेज यूनियन ने एम्स दिल्ली के जब स्ट्राइक की थी तो वहाँ पर भी एम्स दिल्ली ने इस एजेंसी को डेली वेजेस के ऊपर कॉन्ट्रैक्ट दे दिया था, और ये एजेंसी है वो वॉक इन इंटरव्यू स्टार्ट कर दी थी डेली वेजेस के ऊपर। लेकिन जब उनकी स्ट्राइक ख़त्म हो गई, रिवर्ट बैक हो गए, तो फिर इस एजेंसी के द्वारा जो इंटरव्यू लिए गए थे उन सभी को कैंसिल कर दिया गया था। तो ये आउटसोर्सिंग निकालने वाली एक कंपनी है, तो इसका जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है ये कभी भी निरस्त कर सकते हैं, इमीडिएट भी कर सकते हैं, जैसे कि एम्स दिल्ली के अंदर कुछ दिन पहले स्ट्राइक के टाइम पे किया गया था। अब इसके अंदर जो ये निकाली गई है ये है ऑनलाइन एप्लीकेशन निकाली गई, invite for the post of purely on the contract basis outsourcing basis Rajiv Gandhi super speciality hospital new Delhi के अंदर। इसके अंदर अपने को जो official website है ये www.icsil.in, जो कि मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओपनिंग टाइम रहेगा 12 बजे दोपहर से 27/5/2021 से, और क्लोजिंग टाइम रहेगा 12 बजे तक दोपहर के और 28/5/2021, मतलब कि 24 आवर तक ये जो पीरियड है ये ओपन रहेगा। अब अपन देखते हैं नर्सिंग ऑफिसर की और स्टाफ नर्स जो वैकेंसी है ये है आईसीयू और ओटी नर्स के लिए, जिसमें कि जीएनएम कैंडिडेट के साथ में पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, और वो भी NABH hospital minimum 200 bedded hospital like Medanta, Artemis, Fortis ऐसे हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस है वो इसके अंदर काउंट किया जाएगा। नेक्स्ट है, अगर आप बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट हैं तो आपके पास में दो साल का इसमें एक्सपीरियंस है वो ज़रूरी रहेगा। एनएबीएच हॉस्पिटल का मिनिमम 200 बेडेड इसके अंदर हॉस्पिटल है वो इसमें काउंट किया जाएगा। एज लिमिट है मैक्सिमम 50 ईयर एज लिमिट है, और इसमें टोटल पोस्ट है वो है 50 पोस्ट इसके अंदर निकाली गई है। सैलरी इसके अंदर है 52,000 प्लस इसके अंदर सैलरी है वो दिया जा रहा है।
नेक्स्ट अपन इसके अंदर देखें तो जब इसमें जो वॉक इन इंटरव्यू होगा और उस टाइम पे कोई भी टी ए डी ए वो नहीं दिया जाएगा। इसमें रजिस्ट्रेशन फ़ीस है वो वन टाइम पे नॉन रिफंडेबल फ़ीस है, एक हज़ार रुपये इसमें फ़ीस है, वो भी इन, इनके द्वारा रखी गई है। इंटरेस्टेड जो कैंडिडेट है वो applicant are advise to go through the eligible criteria carefully and ascertain themselves regarding their eligibility. अगर कोई कैंडिडेट एलिजिबल है जिसके पास जीएनएम के साथ में पाँच साल का एक्सपीरियंस और बीएससी नर्सिंग के साथ में दो साल का एक्सपीरियंस अगर कोई कैंडिडेट है तो वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। नेक्स्ट है कि ये जो पोस्ट है ये कोविड नाइन्टीन के लिए ये पोस्ट निकाली गई है और इस पोस्ट के लिए जो कोविड जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे तो कोविड नाइन्टीन का पूरा जो प्रोसेस है उसके अकॉर्डिंग आपको फॉलो करना रहेगा। बाकी इसके अंदर कोई ख़ास इंपॉर्टेंट बातें नहीं है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अगर कोई जीएनएम कैंडिडेट है और पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो उसको आउटसोर्सिंग में जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो वैसे ही इतने जो सैलरी है वो अच्छी खासी तो वैसे ही जो एन ए बी एच हॉस्पिटल है उसके अंदर कमा रहा होगा। बाकी आपकी चॉइस है, अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन आता है उसको प्रेस कर लेना। Thank you.